Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है friend. Uttar Pradesh police, Uttar Pradesh police exam हुआ था, आपको पता होगा। उत्तर प्रदेश पुलिस 2018, 2019, अभी एग्जाम्स होने वाले हैं 2020 में। और कौन से एग्जाम्स होने वाले हैं? बावन हज़ार प्लस यूपीपी और पाँच हज़ार प्लस जेल वार्डर, घुड़सवार और फायरमैन की और यूपीएसआई स्पेशल, यूपीएसआई। तो यह फ्रेंड वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को स्किप मत करना, आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको सिलेक्शन 100% इस चैनल से आपको सिलेक्शन मिलेगा। और बहुत सारे नोट्स कंप्लीट कर लिए गए हैं, जैसे भूगोल हो गया और कॉन्स्टिट्यूशन संविधान हो गया और साइंस के सारे क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर के जितने भी सारे क्वेश्चन हैं आपको इस वीडियो में कंटिन्यू आपको मिलते रहेंगे। चैनल को जो नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी करने वाले jail warder plus UPSI special video उन्हीं के लिए है, तो स्किप मत करना, पूरा वीडियो को देखना। इस वीडियो में हम 38 क्वेश्चन लेके आए हैं पूरा ऑफिशियल पेपर के साथ, तो वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी और आपको हम एक क्वेश्चन पढ़ पढ़ते चलेंगे। आप आंसर देना चाहें तो कमेंट में दे सकते हैं, कमेंट में आंसर दीजिएगा और आप अपनी तैयारी को आंकिएगा कि आप कितना इसमें से क्वेश्चन को हल कर पाते हैं ईमानदारी के साथ। और लास्ट में जितने भी सारे क्वेश्चन हैं मैं लास्ट में सभी का आंसर की दे दूंगा, आप जाके वहाँ से मिला लेना। इससे होगा कि आपको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा आपका जीके, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर है फ्रेंड। प्रीवियस ईयर 2018 बता दे रहे हैं कौन सा पेपर है, 2018 में जो एग्जाम हुआ था इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस का, 2018 जून, 18 जून, 18 June 1st shift. ये जो पेपर है फ्रेंड 38 क्वेश्चन है, जीके के स्पेशल 38 क्वेश्चन है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, हम इसको जल्दी से फिनिश कर देंगे। और प्लीज़ जितना भी आपको क्वेश्चन आता होगा ईमानदारी से आप कमेंट कर देना, कमेंट करके अपना स्कोर को चेक कर लेना और लास्ट में पूरा जितना है 38 क्वेश्चन का पूरा आंसर दे देंगे। ओके फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ना लेट करके। चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए 38 क्वेश्चन है, 38 दूना 38 को 2 से गुणा कर दीजिए और आपका 76 नंबर का पेपर है। 76 नंबर का ऑफिशियली पेपर है। देख लीजिए टीसीएस ने ये पेपर टीसीएस कंपनी कराई थी, तो आपका एकदम पूरा ऑफिशियली पेपर है। पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, आप कमेंट करके देते चलिएगा, मैं आंसर नहीं बताऊंगा, लास्ट में पूरा आंसर की आपको दे देंगे इसका, इस वीडियो को पूरा लास्ट में आंसर की दे देंगे, आप मिला लेना कितना आपका सही था। तो चलिए पहला क्वेश्चन पूछते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा था, देख लीजिए टीसीएस कंपनी पेपर कराई थी यूपीपी का। मुंशी प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था? देखिए मुंशी प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था? कानपुर, आरामपुर, गाजियाबाद, वाराणसी। पहला क्वेश्चन कंप्लीट, आंसर दे सकते हैं आप कमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, निम्नलिखित में कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? नंबर ए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, नंबर बी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, नंबर 3 महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ और नंबर डी इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये क्वेश्चन दूसरा था, इसका आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व का गराज के नाम से जाना जाता है? Gorakhpur A, B Moradabad, C Banaras, D Kannauj. इसका कमेंट करके आंसर बताइए क्या होगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, किस पड़ोसी देश को land of the thunder dragon कहा जाता है? बताइए। Number A Burma, number B Nepal, number C Bangladesh, number D Bhutan. Question number चार कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर दीजिएगा कमेंट करके ईमानदारी के साथ, आपकी तैयारी भी हो जाएगी। चलिए पांचवा क्वेश्चन क्या था, किस क्षेत्र में काजुओ इशिगुरो को नोबेल पुरस्कार दिया गया था? रसायन के क्षेत्र में, भौतिक के क्षेत्र में, गणित के क्षेत्र में, साहित्यिक के क्षेत्र में। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Next question, question number six. अगला क्वेश्चन पूछा गया था, पाकिस्तानी सीनेट में विपक्ष की पहली महिला नेत्री कौन थी? ऑप्शन दे रहे हैं Bilawal, Bilawal Bhutto Zardari, number B Benazir Bhutto, number C Sherry Rehman, number D Mumtaz Mahal. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अगला question, question number seven, question number seven हम पढ़ के बता दे रहे हैं आपको। सीकर तकनीक के साथ, सीकर तकनीक के साथ भारत की क्रू, क्रूज मिसाइल कौन सी है? बताइए सीकर तकनीक के साथ भारत की क्रूज मिसाइल कौन सी है? मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, पृथ्वी, गरुड़, ब्रह्मोस और नारायण। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड, ऑप्शन नंबर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच कुल कितनी ट्रेनें चलती हैं? देख लीजिए सीमा पार पूछा है, कुल कितनी ट्रेन चलती है? चार, नंबर ए चार, नंबर बी एक, नंबर सी दो और नंबर डी थ्री। बताइए इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा, कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन है नंबर नाइन, हाल ही में एक वैश्विक डेटा चोरी अपराध में किस कंपनी का नाम आया था? Amazon, Google, Cisco, Cambridge Analytica. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नौ, क्वेश्चन नंबर टेन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हम हल कर रहे हैं 2018 जो एग्जाम हुआ था यूपीपी का, 18 June 1st shift, 18 June first shift. Question number ten official paper है। पंद्रहवीं रूस, यानी कि पंद्रहवीं, पंद्रहवीं रूस और भारत चीन त्रिपक्षीय विदेश मंत्रियों की बैठक दिसंबर 2017 में डैश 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 में हुई थी। शंघाई में हुई थी, बीजिंग में हुई थी, मास्को में हुई थी, नई दिल्ली में हुई थी। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। याद रखना जी, यूपीपी में ज़्यादा क्वेश्चन टफ नहीं आता, इजी इजी क्वेश्चन पूछते हैं। ये तो जो करंट हुआ एकदम नॉर्मल क्वेश्चन, नहीं तो बहुत इजी इजी। इसी के अकॉर्डिंग तैयारी करवाएंगे फ्रेंड, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारह क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में ब्रिटिश शासन का बड़े पैमाने पर विस्तार सहायक संधियों के माध्यम से हुआ, जो गवर्नर जनरल डैश डैश के शासनकाल में शुरू, शुरू की गई थी। जो ब्लर है फ्रेंड इस पे, इसके लिए सॉरी, लेकिन हम आपको पढ़ के बता दे रहे हैं, अच्छे से आपको समझ में आएगा। ऑप्शन दे रहे हैं आपको Lord Warren Hastings, Lord Cornwallis, Lord Wellesley, Lord Clive. इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर इलेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्वेश्चन बारह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद गुरु की संख्या, गुरु की संस्था समाप्त हो गई और सिखों की नेतृत्व विश्वविद्यालय शिष्य डैश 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 को सौंप सौंप दिया गया। बताओ किसको सौंप दिया गया? रणजीत सिंह को, बंदा बहादुर को, अजीत सिंह को और जुझार को, जुझार सिंह को। बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर बात तेरह की बात करते हैं फ्रेंड, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, पाकिस्तान, पाकिस्तान नाम सबसे पहले डैश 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 द्वारा गढ़ा गया था। बताइए पाकिस्तान जो नाम है सबसे पहले डैश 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 किसके द्वारा गढ़ा गया था? मोहम्मद इकबाल और मोहम्मद अली जिन्ना, चौधरी रहमत अली और मौलाना आज़ाद। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आपको लास्ट में आंसर किसका मिल जाएगा पूरा, पहले आप हल कर लीजिए क्वेश्चन कितना आपको आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि डैश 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 के विरोध में छोड़ दी, यानी छोड़ दिया। नंबर एक कैबिनेट मिशन, नंबर दो जलियांवाला बाग नरसंहार, नंबर सी यहाँ पे रोलेट एक्ट और साइमन कमीशन। बताइए इसका करेक्ट आंसर कितना मस्त है, जल्दी से बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। अगला क्वेश्चन है गोदावरी नदी का उद्गम स्थल डैश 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 राज्य में है। बताइए गोदावरी नदी का उद्गम डैश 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 राज्य में है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उड़ीसा। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? भारत की सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है? डल झील, लोटक झील, चिल्का झील, वुलर झील। इसका करेक्ट आंसर बताइए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संविधान में कानून, जो मीन करते हैं, भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफ़ी हद तक डैश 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 के संविधान द्वारा प्रभावित है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड? दक्षिण अफ्रीका, जर्मनी, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका। करेक्ट आंसर बताइए इसका क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, जो मीन करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, शिक्षा का अधिकार आरटीआई अधिनियम वर्ष डैश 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 में भारत की संसद द्वारा अधिनियम किया गया था 2006 में, 2007 में, 2008 में, 2009 में। इसका करेक्ट आंसर बताइए फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड क्वेश्चन नंबर उन्नीस, महाराजा सवाई जयसिंह ब्रैकेट में जयसिंह द्वितीय ने डैश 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 में एक खगोलीय वेधशाला स्थापित की। कहाँ पे स्थापित की? उज्जैन में, शिमला में, भरतपुर में और जोधपुर। इसका करेक्ट आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी का आंसर आपको मिलने वाला है नेक्स्ट, सभी का आंसर मिलने वाला है लास्ट में। पहले अपना कमेंट स्कोर करके एकदम रियल से बताना कि यूपीपी का कितना क्वेश्चन आपसे हल हुआ। क्वेश्चन नंबर बारह, यूनिवर्सल टीकाकरण कार्यक्रम के रूप में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय डैश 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 के विरुद्ध दोहरे संरक्षण के लिए एकल टीके का शुभारंभ किया। खसरा और रुबेला, खसरा और गलसुआ, रुबेला और तपेदिक, इन्फ्लुएंजा और गलसुआ। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर बताइए क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? 2011 जनगणना के अनुसार बताइए उत्तर प्रदेश के कौन से जिले की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? गोरखपुर, लखनऊ, इलाहाबाद जो कि नाम बदल के रख दिया गया है प्रयागराज, प्रयागराज और बरेली। इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा चारों में से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से किस रियासत ने उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान में मिलने, मिलने की घोषणा की थी, लेकिन बाद में जनमत संग्रह के बाद इसे भारत में शामिल होने के लिए मंजूर, मजबूर होना पड़ा था? बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर बाईस का। रामपुर, जूनागढ़, फरीदकोट और पोरबंदर। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित से भारतीय, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? चार राज्य आपको दिए गए, राजस्थान, त्रिपुरा, मिजोरम, उत्तर प्रदेश। बताइए इनमें से किस राज्य से कर्क रेखा होकर नहीं गुजरती। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस में देख लीजिए, पूछा है निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य का द्विसदन विधानमंडल नहीं है? द्विसदनी विधानमंडल नहीं है। Option A Uttar Pradesh, B Jammu Kashmir and Jammu and Kashmir, C Tamil Nadu, D Karnataka. Answer बताइए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत की संविधान संविधान सभा की, भारत की संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? बताइए संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, J B Kripalani, Sardar Vallabh Bhai Patel, Pandit Jawaharlal Nehru. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा friend. Next question, question number छब्बीस, प्राचीन गणित पुस्तक, प्राचीन गणित पुस्तक गणित सार संग्रह डैश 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 द्वारा लिखी गई थी। बताइए प्राचीन गणित पुस्तक गणित सार संग्रह डैश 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 द्वारा लिखी गई थी। भास्कराचार्य, महावीराचार्य, आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसने, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसने एक अंग्रेजी पुस्तक अनिलैसिंग इंडिया लिखी है जो बताती है कि भारत 25 से 30 वर्षों में महाशक्ति महाशक्तिशाली कैसे बन सकता है? बताइए यहाँ पे देख लीजिए, ये एक पुस्तक का नाम है महाशक्तिशाली 25 से 30 वर्षों में कैसे भारत बन सकता है। किसने लिखी? वीरप्पा मोइली ने, एस एम कृष्णा, शशि थरूर, मनोहर पर्रिकर। चार ऑप्शन दिए गए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, दिसंबर 2016 में भारतीय रेल ने आनंद विहार और डैश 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 के बीच पहली हमसफर ट्रेन शुरू की थी। इलाहाबाद से, गोरखपुर से, वाराणसी से, बलिया से। कहाँ से शुरू की थी? इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया फ्रेंड बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा, कहाँ से शुरू की गई थी? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस, प्रसिद्ध सूफी, सूफी से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए, प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जौनपुर, कन्नौज, फतेहपुर, फतेहपुर सीकरी और बाराबंकी। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर तीस, हिमालय का तीसरा सबसे बड़ा शिखर कौन सा है? Mount Lhotse, Mount Makalu, Mount सूफ, माउंट फूजी और माउंट कंचनजंगा। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड। चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर तीस का आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इकतीस, उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल कौन सा है? गुलाब, गेंदा, चमेली का फूल, पलाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कितना इजी क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मनुष्य के पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? बताइए मनुष्य का पित्ताशय जो होता है किसमें उत्पादन होता है, किस अंग में? ऑप्शन दे रहे हैं पेट में, अग्नाशय में, जिगर में, पित्ताशय में। करेक्ट आंसर बताइए। तैंतीस, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भारत में किस वर्ष स्थापित हुआ था? बताइए राष्ट्रीय मानवाधिकार का आयोग किस वर्ष गठित किया गया था? दो हज़ार में, उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ पचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित रोगों में से कौन सा रोग फफूंद यानी फंगस के कारण होता है? बताइए। टांसिल, पित्ताशय की पथरी, दिल का दौरा, दाद। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, क्वेश्चन नंबर पैंतीस में देखिए, किस भारतीय राज्य ने 2016-17 में भारत में उत्पादित चीनी का एक तिहाई, एक तिहाई में से सबसे अधिक चीनी का उत्पादन किया? बताइए चीनी का उत्पादन किसने किया एक तिहाई से अधिक? गुजरात ने, उत्तर प्रदेश ने, महाराष्ट्र ने, कर्नाटक ने। बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारत के संविधान के मूल दस्तावेज को डैश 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 द्वारा हाथ से लिखा गया था। बताइए। डॉक्टर भी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा, सरोजिनी नायडू द्वारा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड। अगर आपका करेक्ट, अगर आपको अड़तीस का अड़तीस आता है तो प्लीज़ कमेंट करके ईमानदारी से बताना, सर मैं अड़तीस का अड़तीस क्वेश्चन इसमें सॉल्व किया। अब चाहे नए नए कैंडिडेट हों और चाहे पुराने कैंडिडेट हों, इसलिए मैंने आंसर नहीं बताया क्योंकि ये पुराने और नए कैंडिडेट दोनों के लिए था। तो प्लीज़ जो नए हो कमेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दो क्वेश्चन और बच रहे हैं, पूरा कंप्लीट करवा दे रहे हैं। आपका 2018 का पूरा पेपर कंप्लीट हो जाएगा एक शिफ्ट का, और उसके बाद दूसरी शिफ्ट कल या फिर आज शाम तक अपलोड कर देंगे। रोज डेली वीडियो आती रहेंगे। पहले हम पूरा पेपर कराएंगे, हिंदी के भी कराएंगे, सब कुछ कराने के बाद फिर उसके बाद इसके अकॉर्डिंग पूरी तैयारी कराएंगे। ओके फ्रेंड, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है इसको समझना पैटर्न को। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज़्यादा टफ नहीं पूछता, क्वेश्चन इजी इजी पूछता है। बताइए बी सेवन का नाम क्या है? विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है?
Pantothenic acid, biotin, ascorbic acid और फॉलिक एसिड। बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड आज, देख लीजिए इस शिफ्ट का लास्ट क्वेश्चन है 2018, 18 जून, 18 June 1st shift 2018 का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 38, 76 नंबर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। ओके फ्रेंड, आपको कितना नंबर इसमें से आपको मिला कमेंट करके प्लीज़ बताना। आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना। हॉकी दिग्गज मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ हुआ था? बताइए, मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ हुआ था? कानपुर, लखनऊ, मेरठ, इलाहाबाद। बताइए फ्रेंड, पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको लास्ट है हम आंसर की दिखा देना इसका पूरा। I think आपने पूरा कंप्लीट कर लिया होगा, पूरा 38 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया फ्रेंड, पूरा जल्दी से कंप्लीट कर लिए। अब आपको आंसर की दिखाते हैं इसका पूरा ऑफिशियल। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस शिफ्ट का देख लीजिए, 18 June 1st shift का पूरा आंसर है, देख लीजिए। यहाँ पे देखिए आंसर 18 June 1st shift 2018 का यूपीपी। यहाँ पे देखते चलिएगा पूरा, देख लीजिए ऑप्शन पूरा देख लीजिए, आंसर की पूरा है, जूम इन कर दे रहे हैं, देखते चलिएगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसके बाद पहले आप हल कर लीजिए, उसके बाद मिलाइएगा। देख लीजिए, आगे देख लीजिए, 19 उज्जैन, 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 और यहाँ पे देख लीजिए 37 38, पूरा हो गया कंप्लीट। जूम इन कर दे रहे हैं एक बार, देख लीजिए, देख लीजिए फ्रेंड, पूरा ले लीजिए स्क्रीनशॉट, मिला लीजिएगा अपना। ओके फ्रेंड, आपको यह वीडियो फ्रेंड आपको अच्छी लगी होगी, प्लीज़ अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, आपने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। जो बच्चे नए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपका पेपर ऐसे ही आएगा, ऐसे ही आपका पेपर बनेगा, इसके अकॉर्डिंग आपकी तैयारी कराई जाएगी पूरा। जब तक एग्जाम नहीं होता, अभी अभी तो नोटिफिकेशन नहीं आया, आने वाला है, जल्द आ जाएगा। यूपीएसआई और जेल वार्डर का एग्जाम होने वाला है, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तब तक हम पूरा पेपर जितना सारा कंप्लीट करवा देंगे, हिंदी सारा कंप्लीट करवा देंगे, और जीके का में मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने सारे क्वेश्चन हैं, नोट्स पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पूरा आपको रेगुलर वीडियो मिलेगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर ज़रूर करना। तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।